दोस्तों आज का वीडियो हमारा reverse forward starter के control wiring के बारे में है दोस्तों इस वीडियो में हम केवल control wiring करना सीखेंगे देखिए दोस्तों यदि हमें reverse forward starter बनाना है तो हम यहाँ पे दो conductor यूज करते हैं एक दोर reverse conductor और दूसरा forward conductor ठीक है और motor के protection के लिए यहाँ पर एक ओवलोड रिले का उप्योग करते हैं ठीक है दोस्तों अब यदि हमें motor को चालू करना होता है तो उसके लिए हम forward push button का उप्योग करते हैं और यदि हमें motor को reverse direction में चलाना है तो हम reverse push button का उप् इस control MCB के outgoing terminal से हम power supply को distribute करेंगे ठीक है दोस्तों तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि यह जो हमारा MCB है इसके incoming terminal पर power supply दे देते हैं तो यहाँ पर मैंने face supply और यहाँ पर neutral supply connect कर दिया दोस्तों यह जो हमारा contactor होती है इनमें देखिए यहाँ पर A1 terminal है और यहाँ पर A2 terminal ठीक इसको neutral supply देने के बार यह जो दूसरा contactor है इसको भी हम neutral supply देते हैं अब हमें face supply लेके जाना है अब हमें face supply को क्या करना है यहाँ से ले जाके A1 terminal पर connect करना है ठीक है लेकिन इनके बीच में हम इन सभी electrical equipment को भी जोडते हुए लेके जाएंगे ठीक है तो हम क्या करते हैं यहा 96 न บर का टर kilogram पर इसमें से एक वायर को कने करके हमार जो stop push बटन है उसको incoming power supply दे देंगे ठीक है अब देखे दोस्तों यह जह हमारा forward push बटन है इसके और्टवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् यह चालू है तो उस condition में हमारा जो reverse contactor है वह चालू नहीं होना चाहिए, ठीक है, सेम टू सेम यहाँ होता है, यह हमारा reverse contactor चालू है, तो इस लिए इस लिए हमने यहाँ पर NC contact का इस्तेमाल कियां, ठीक है डोस्तों, आप देखिए, यह जो हमारा forward contactor था, इसको हमने face supply को प् है वह चाहां हो जाएगा ठीक है और जैसे इसको करेंगे तो तुरनत रहीं बन्द हो जाएगा थीकशंद ऑमारा इसको होड करके रखने कि लिए यहाँ हों पर हमें होडिंग सर्कील बंहाना पडता है थीकि करते हैं Special स्टोप पूस्टन एअरग वायर को क्नेक करके इस conentiactor के N cannon पर कनेक करदेंगे और उसके बाद अब यह radarenne continue यानि कि 43 संबर टीकर कह दो हुम क्या करते हैं है कैसे whoiare को क्नेकर स्क्रेंट करन पर कनेक करदेंगे ठीग है यहां पर हमारा जो con da Lightning सर्कित बन गया अब देखे दोस्तों यह जो हमारा forward contactor था इसका controlling हो गया है अब हमें reverse contactor का controlling करना है अब यह जो हमारा reverse push button है इसको हम इस forward push button के parallel में connect करेंगे ठीक है तो इसके रहे हम क्या करते है यहां से यह वायर को our going terminal है ये 32 नमर टर्मिनल वाली यहां से एक wire को करने करके हमें इस contactor के A1 terminal पे लेके जाना है तो यहां से एक wire को करने करते हैं और उसको ले जाके A1 terminal पे करने कर देंगे ठीक है अब हमें इस contactor को भी होल्ड करांके रखना है तो इसके लिए भी holding circuit बना देते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे यह जो हमारा contactor है इसका एनो contact का इस्तमाल करेंगे ठीक है अब इस एनो contact पे power supply ले जाने के लिए हम यहां से एक वायर को कने करेंगे और इस terminal के करेंगे ठीक है अब जो इसका अर्गूइन terminal है यहां से एक वायर को कने करके इस terminal के सार करेंगे यानि कि हमने एवन terminal के सार कने कर दिया है ठीक है तो दोस्तों यहां पे हमारा जो reverse forward starter का control wiring है वो complete हो चुगा है ठीक है अब जो हमारा यहां पर आदि आगे लाइन गलू हो रहे हैं उन-उन terminal पे हमारा power supply रहेगा आप यहां पर देख सकते कि यह जो हमारा start push button था इसके और गटन पे power supply आगे flow नहीं हो रहे है क्योंकि यह जो हमारा start push button है इसमें एनो कोन्टेक का इस्तमाल किया है तो यहां पर हमें यादी मोटर को फूरवर्ड डायरेक्शन चलाना है इस पूस बटन को प्रेस करेंगे जैसे इसको प्रेस करते हैं तो हमारा जो फूरवर्ड कॉन्टेक्टर है वह अनुग ठीक है आप यहां पर देख सकते हैं पावर सप बन जाएगा और पावर सप्लाई यहां से फ्लो होने लगेगा ठीक है अब यादी हम इस पूस बटन को रिलिज़ भी कर देते हैं तो हमारा कॉंटेक्टर ओन ही राएगा ठीक है दूस्तों अब यदि हमें मोटर को बन करना है तो हम इस पूस बटन को प्रेस करेंगे जैस अब यदि हमारा reverse contractor चाल हुए उस condition में यदि हम forward push बटन को प्रेस भी करेंगे तो हमारा forward contractor चालू नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्यों कि यहां पर हम interlocking करके रखेंगे ठीके दोस्तों आप दोस्तों देखिए यहां पर हमारा motor running condition में ठीके अब यदि किसी कारण से हमारा जो motor है वो overload condition पर ट्रिप होता है तो क्या होगा यह जो यह एनसी कॉंटेक्ट है वो एनसी से एनो बन जाएगा ठीके एनो बनते ही क्या होगा power supply आगे flow नहीं हो पाएगा और जो हमारा motor है वो बंद हो जाएगी ठीके दोस्तों अब यदि हमें power supply को normal करना है तो हमें इस reset push बटन को प्रेस करना पड़ेगा इसको प्रेस करते ही हमारा जो control supplier वो reset हो जाएगी ठीके दोस्तों तो दोस्तों कुछ इस प्रकास से हमारा जो reverse forward starter होती है उसका control wiring करते है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लग